हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू भारत दर्शन स्टूडियो और आपका स्वागत एक और स्पेशल वीडियो में आज का वीडियो बहुत ही खास है हम आपको एक बहुत ही खूपसूरत चीत दिखाने वाले हैं यह जो पेड़ आप देख रहे हैं बहुत ही इस्पेशल यह पेड़ है आप जो मार्केट में सिंदूर लाल रंग का या ओरंज कलर का देखते हैं वो प्राकृतिक तरीके से पैदा होता है यह जो पेड़ देख यह आप सिंदूरी का पेड़ है और इसी से ही सिंदूर बनाया जाता है यहाँ पे आप देख रहे हैं यह पेड़ में जो फल लगे हुए हैं इन फलों के अंदर से ही सिंदूर निकलता है सिंदूर बनाया जाता है कैसी प्रासेस होता है पूरा इस वीडियो में आपको दि हैं जिससे process करके सिंदूर बनाया जाता है इस वीडियो में आपको दिखाएंगे किस प्रकार से सिंदूर इन फलों के अंदर रहते हैं कैसे उसे निकाला जाता है कैसे process किया जाता है चलिए देखते हैं बहुत ही मज़ाने वाला है दोस्तों चलिए आपको दिखाते हैं फल के अंदर से सिंदूर कैसे निकलता है यहाँ पे देखी यह जो गुच्छा है यह पूरे सिंदूर के फलों का गुच्छा है इसके अंदर से दाने के रूप में यह निकलते हैं यह अभी कच्चे इसलिए हरे दिखाई दे रहे हैं ज दाने यसके अंदर के कईशे इसे लाल रंग रखेंकinka सिंदूर बनाया जाता है। पूजा पार्ड के वाल लिए इसे हम इन दानों को दिखाते हैं कईशे होते हैं होते हैं ये पक चुके हैं पूरी तरीके से और इन दानों को ही प्रोसेस करके सिंदूर बनाया जाता है ये दाने लाल रंगे जो है इसे हम हाथ में मसलेंगे तो ये देखे ये जो रेड रेड सा कलर आ रहा है यह वही सिंदूर का कलर है जो आप पूजा पाठ के काम में लाते हैं यह आप देख सकते हैं यह अभी केवल हमने फल को इस तरीके से मसला है तो यह कलर आया इसको पूरा प्रोसेस करते हैं तो पाउडर के रूप में सिंदूर बन जाता है अब दोस्तों बहुत ही के से कुछ फल होता है इसकी ऊपर यह रोम-रोम से लगे हुए होते हैं और इस तरीके से को हम खोल लेते हैं वाव दोस्तों देखिए यह जो कच्चा फल है इसको निकालने पर यह कितना खुबसूरत दिखाई दे रहा है इस तरीके से दाने के रूप में फल के अंदर रहत करता और कितना ड्रक कलर इसमें से निकलता है यह देखिए दोस्तों इसको मशलने पर आपके सामने हमने यह से मसला है और यह कलर आप तरीके से हो सकते हैं कितना बका और खुबसूरत गहरा सिन—णूर का कलर आया है Core hair और यह भगवा कल refuses पूजा पार्ट के काम में दे लेत प्राकरतिक सिंदूर का कलर है जो कि आपके सामने हमने इसे पौधे से इस पेड़ से इनके फलों से निकाला है इस तरीक से गुच्छे के रूप में ये पूरा फल होता है और पूरा पेड़ आप देखिए एक बार हम पूरा व्यू आपको दिखाते हैं दूर से ये पूरे पेड़ को अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल पतियों से जादा इसमें फल दिखाई दे रहे हैं जब ये पक जाएंगे तो सारे ब्राउन कलर के हो जाएंगे और इनके अंदर के दानों को निकाल कर सिंदूर के लिए से प्रोसेस किया जाएगा और कहीं जाके फिर ये तो दूस्तों इस वीडियो में हमने आपको दिखाई कि किस प्रकार से सिंदूर बनाया जाता है उमीद आपको वीडियो पसंध आए होगार आपको वीडियो पसंध आए तो लाइक कर दीजिगा शेळ कीजिए अपने दोस्तों के साथ अगory आप चैनल पर नहीं तो चैनल झाल झाल